पुणे के real estate के और दुबई के real estate में क्या डिफरेंस है? यानी पुणे के जो रियल्टर्स काम कर रहे हैं, दुबई के जो रियल्टर्स काम कर रहे हैं, यहाँ पे जैसा तुमने शूट किया वैसा ही वहाँ पे शूट कर सकते हैं, या फिर वहाँ पे और यहाँ पे क्या डिफरेंस तुमको पता चला?
कोई कोई क्लाइंट्स का विजन हमारे साथ मैच होता है कि यार हमें क्वालिटी पे फोकस करना है या फिर कुछ तो डिफरेंट करना है, तो वो आइडियाज़ हम उनके साथ शेयर करते हैं और उनकी जर्नी में, ये कंटेंट क्रिएशन की जर्नी में एक साथ वो भी ग्रो हो, हम भी ग्रो हो और उनके चैनल को हमारा चैनल समझ के हम हैंडल करते हैं।
कंटेंट क्रिएशन है ये नॉर्मल फ़ोन से वगैरह भी लोग करते हैं, और आप ये बड़े गैजेट्स लेके इतने मेगापिक्सल का आपका कैमरा, ड्रोन शॉट्स वगैरह वगैरह, एक्सपेंसिव सारी चीज़ें, तो ये इससे क्या डिफरेंस आता है? यानी एक नॉर्मल क्वालिटी वीडियो और एक हाई क्वालिटी वीडियो।
जैसे आप रियल्टर्स बोलते हो कि the best time to buy is now, so अगर आप आज लोगे तो आपका प्रॉपर्टी अप्रिसिएशन होगा, ये सब चीज़ें। सो, अगर आप ऑर्गेनिकली एक ऐसा प्लेटफॉर्म क्रिएट करना चाहते हो जहाँ पर आपको और स्पेंड ना करते हुए लीड्स कंटिन्यूसली आए या फिर आपका एक नाम मार्केट में कंटिन्यूसली रहे, तो आज से आपको स्टार्ट करना पड़ेगा।
लोगों को ये मिसकंसेप्शन है कि एक्चुअली सब्सक्राइबर, एक्चुअली ये प्रोडक्ट ऐसा नहीं कि जिसमें आपको बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर की जरूरत है, इसमें व्यू की ज़रूरत रहती है। अगर प्रोडक्ट किसी ने देख लिया, क्योंकि मैंने भी एक्सपीरियंस लिया है, जितना व्यू बढ़ते हैं कस्टमर्स देखता है, कस्टमर को पसंद आया, कस्टमर के लिए नंबर लिखा होता है वहाँ पे, वो सीधा उठाता है, फोन करता है, सामने से इंक्वायरी आती है, ठीक है,
तो हमने एक एक्सपेरिमेंट किया छोटा सा एक चैनल पे, अभी भी कर रहे हैं। उनका चैनल का लिंक हमने किसी को शेयर नहीं किया, उनके फैमिली तक को बताया नहीं कि उन्होंने real estate का चैनल खोला है। शेयर ना करने से सेवेंटी के उनको व्यूज़ आए तीन महीने में और सब्सक्राइबर्स भी थ्री हंड्रेड प्लस ग्रो हुए। सो ये जो थ्री हंड्रेड सब्सक्राइबर है ये एक्चुअल व्यूअर है उनका। अगर आप शेयर करके one thousand, two thousand, five thousand बढ़ा लोगे तो आपको व्यूज़ उतना नहीं आएगा, क्योंकि वो सब्सक्राइबर को पता है कि जस्ट हमने सब्सक्राइब करके रखा है, क्योंकि हाँ इधर देखा था, इसने बोला, कभी किसी को मिल लिए, सब्सक्राइब कर दिया। वो आपका व्यूअर नहीं है या बायर नहीं है। तो आपका जो एक्चुअल ऑडियंस है ना, वो YouTube ही आपको ढूंढ के देगा, लेकिन आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा और कॉन्स्टेंटली आपको ये चीज़ करना पड़ेगा, तब जाके आपका राइट ऑडियंस के सामने आपका व्यूज़ आना स्टार्ट होगा।
और कांस्टेंट करना पड़ेगा। Vinayak Saini, the person behind the scene today on hot seat. Vinayak, कैसा था जर्नी आज तक का? ये जो आपने real estate का एक नया अलग फोटे स्टार्ट किया, जो real estate का डिजिटल प्लेटफॉर्म को आज आप एक एक्सप्लोर कर रहे हैं वीडियो से, ये सब चीज़ों से, ये स्टार्ट कहाँ से हुआ? ये जर्नी की शुरुआत कहाँ से हुई और ये सब चीज़ें की हमको थोड़ी सी हिस्ट्री जाननी है।
Okay, so first of all thank you so much कि आपकी वजह से मेरे को ये प्लेटफॉर्म मिला कि यहाँ पर आके मैं अपने बारे में बता सकूँ। सो लाइक स्टार्ट से थोड़ा सा बताता हूँ। So I was in twelfth so मेरे को ऐसा कंप्यूटर्स इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट्स वगैरह में बहुत इंटरेस्ट था। एंड uh, उस टाइम पे ऐसी पार्ट टाइम जॉब वगैरह करके एक पीसी बिल्ड करना था कस्टम सो वो किया। एंड uh, फिर first year college computer science में था। एंड लॉकडाउन स्टार्ट हो गया। सो उस टाइम पे काफ़ी टाइम मतलब मिला कि उसके बारे में और एक्सप्लोर करना। तो मैं ऐसे गेमिंग वगैरह करता था तो उसके वीडियोस एडिट करना वहाँ से सीखा प्रीमियर प्रो सीखा, उसमें क्या क्या रहता है वो समझा। एक एक वीडियो में अलग अलग इफ़ेक्ट्स डालना सो उसमें आफ्टर इफ़ेक्ट्स आया थोड़ा सा फ़ोटोशॉप वगैरह वो सीखा। देन कॉलेज वगैरह स्टार्ट हो रहा था एंड uh, उस टाइम पे फिर uh, मैं वीडियोस काफ़ी देखने लग गया था YouTube पे YouTube कैसा होता है फिर YouTube खुद का चैनल स्टार्ट किया गेमिंग पे बट uh, उसमें भी फिर उसको ग्रोथ कैसे लानी है टाइटल्स कैसे देने हैं थंबनेल्स कैसे देने हैं वहाँ से थोड़ा सा नॉलेज उस चीज़ का आया एंड उसके बाद स्टॉप हो गया रेगुलर कॉलेज वगैरह चलता था। सो, उसके बाद एक फ्रेंड के थ्रू उनको रिक्वायरमेंट थी वो real estate में था उसको उनको रिक्वायरमेंट था कि हमें वीडियोस एडिट करके चाहिए कि मतलब प्रॉपर्टी के वीडियोस रहेंगे उसको जस्ट टाइटल थंबनेल डाल के डायमेंशंस रहते। तो मैं बोला ठीक है एक बार ट्राई करते हैं। एंड then first आपसे उस दिन मिले। एंड आपसे रिक्वायरमेंट समझा फिर एडिटिंग वगैरह करना स्टार्ट किया real estate का। सो, मेरा पहले से एक आदत था कि जो भी मार्केट में चल रहा है अपन बेस्ट कैसे कर सकते हैं। तो मैं पहले से ही बाहर के चैनल ज़्यादातर फॉलो करता था। तो जब आपका भी स्टार्ट किया था सो उस टाइम पे मेरे पास उतने गेयर्स नहीं थे इक्विपमेंट्स नहीं थे तो जो फ़ोन था उससे ही रेगुलरली शूट करता था बट वैसा क्वालिटी आ नहीं रहा था। एंड धीरे धीरे उसी चीज़ों से सीखता गया। फिर real estate में एंगेजमेंट कैसे लानी है व्यूज़ कैसे बढ़ते हैं या फिर उसमें टैग्स टाइटल हैशटैग्स कैसे डालने हैं वो सीखा वो चैनल हैंडल किया। उसके बाद धीरे धीरे इक्विपमेंट्स आना स्टार्ट हुआ। देन आपका भी पॉडकास्ट का चैनल स्टार्ट हुआ वो भी हमने हैंडल किया। उसके बाद फिर धीरे धीरे जब हम जब भी शूट पे जाते थे तो चैनल पार्टनर्स या फिर उधर के साइट्स पे जो भी लोग रहते थे वो देखते थे अरे ये क्या चल रहा है ये क्या कर रहे हैं। तो लोगों ने थोड़ा सा पूछना स्टार्ट किया कि कैसा रहता है क्या है। तब जाके फिर समझा कि अरे इस मार्केट में मतलब वीडियोग्राफर्स की मतलब क्या बोलते हैं कमी बोल सकते हैं वो है लेकिन उसको फुलफिल को, कोई नहीं कर रहा है मतलब
ये टोटल मार्केट में वैक्यूम क्रिएट हुआ है, आज कोई ये सब चीज़ें पर्टिकुलरली कर नहीं रहा है और जो कर रहे हैं तो वो स्पेशलाइज नहीं है।
हम्म। हाँ हाँ।
जो कोई real estate का स्पेशलाइजेशन नहीं है, जो कोई कर रहे हैं वो वेडिंग्स भी करते हैं, प्री वेडिंग्स भी करते हैं, real estate भी करते हैं। तो वो जो डिफरेंस है वो वहाँ पे आइडेंटिफाई होता है कि नहीं यार ये प्रोफेशनल नहीं है।
हाँ हाँ, मतलब स्टार्ट से वो दिखा कि वीडियो बनाने वाले, वीडियो एडिट करने वाले काफ़ी लोग हैं, लेकिन एक चीज़ में स्पेशलाइजेशन उनका है नहीं। मतलब वेडिंग कर रहे हैं तो वेडिंग ही करो, सारा चीज़ ये मत करो। तो फिर तब डिसाइड किया कि यार real estate ही करते हैं, क्योंकि बाहर जो चल रहा है ना, इंडिया में वैसा क्वालिटी वैसा कंटेंट है ही नहीं, तो उसको अचीव करना है। सो पहले से ही था कि यार इक्विपमेंट्स अच्छे होने चाहिए, वीडियो क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए थे। सो धीरे धीरे फिर वो सब चीज़ें हमने सीखे। एंड uh, अभी काफ़ी ऐसे क्लाइंट्स हैं जिनके हमने स्टार्टिंग से भी पेज हैंडल किए हैं, किनके ऑलरेडी ग्रो है उसको भी थोड़ा सा पुश मिला है। सो, ऐसा एक छोटा सा जर्नी था।
अभी टोटल कितने अकाउंट्स आप हैंडल कर रहे हैं? कितने?
अभी twelve to fifteen channel partners के अकाउंट हमारे पास है ए वन के अंडर।
ओके।
सो उनको हम वीडियो रिलेटेड सर्विस देते हैं।
ये फर्म का नाम आपने A one A one cinematics, सही है।
A one cinematics. Yes yes.
तो जैसे Vinayak आपने बोला कि आप कुछ बाहर के इंटरनेशनल कंटेंट क्रिएशन जो करने वाले लोग हैं real estate से रिलेटेड उनको फॉलो करते थे, तो उनको फॉलो करते वक्त ऐसा क्या आइडेंटिफाई किया आपने कि जो इंडिया में आज भी यहाँ के real estate एजेंट या जो है ब्रोकर्स चैनल पार्टनर्स जो कर नहीं रहे, और कहाँ पे आपको उसमें डिफरेंस पता चला और आपने सोचा कि नहीं real estate में आगे बहुत फ्यूचर है और real estate में ये सब चीज़ें करने की ज़रूरत है, तो क्या पॉइंट्स थे ऐसे?
ओके सो जब उनके वीडियोस हम देखते हैं सो वहाँ पर मतलब वीडियो देखते समय आपको लग रहा नहीं होगा कि uh, यार ये मुझे कुछ बेच रहे है या फिर मैं uh, मतलब आप वहाँ पे वीडियो एंजॉय करते हो, आप उस पर्सन से कनेक्ट करते हो, आपको अच्छा लगता है कि यार ये कितने अच्छे से बता रहा है। इंडिया में आ, लोग कर क्या रहे हैं कि सैम्पल फ्लैट जाते हैं, दिखाते हैं, डिटेल्स देते हैं, ख़त्म। सो एक ब्रांड क्रिएशन का जो जर्नी होता है वहाँ पर ब्रांड क्रिएशन पे ज़्यादा फोकस है कि मुझे मेरा नाम मार्केट में करना है, इस वजह से वो कंटेंट क्रिएशन कर रहे हैं। और YouTube ऐसा प्लेटफॉर्म है कि वर्ल्ड वाइड उनका कंटेंट शो कर रहा है। सो, यहाँ पर क्या हो रहा है, आज के लिए लोग वीडियो बना रहे हैं कि यार मेरे को आज लीड आ जाएगी तो मैं वीडियो बना देता हूँ एंड पोस्ट कर देता हूँ, मेरे को लीड आ जाएगी। सो, लोगों का जो माइंडसेट है वो इधर ऐसा है कि मेरे को बुकिंग करना है, मेरे को लीड्स ही चाहिए। सो, वैसा नहीं है। अगर आप आज ब्रांड क्रिएट कर लेते हो, आपका नाम एक बार मार्केट में क्रिएट हो जाता है, तब आपको लॉन्ग टर्म में काफ़ी लीड्स आने वाले हैं, तब आपको लॉन्ग टर्म में लोग पहचानने लगेंगे। सो, वैसे भी कुछ अकाउंट्स हैं हमारे पास जो लोग सिर्फ ब्रांड क्रिएशन पे फोकस कर रहे हैं। इंडिया में काफ़ी कम लोग हैं जो ब्रांड क्रिएशन कर रहे हैं, बाकी सब ओनली लीड्स लीड्स के पीछे चल रहे हैं। अभी जैसे फॉरेन का एक एग्जांपल देता हूँ, वहाँ पर रैन सैंड करके है, उन नेटफ्लिक्स ने उनके लिए एक सीरीज़ बनाई है, मतलब ऑफिशियली उनके लिए है।
वैसा अभी इंडिया में भी स्टार्ट हुआ है, सोनी लिव पे एक सीरीज़ आ रही है, सो वहाँ पर नॉर्थ साइड का है।
मिलियनेयर कुछ नाम से, हाँ।
हाँ, सो ये चीज़ें अभी धीरे धीरे आइडेंटिफाई हो रही है लोगों को, वीडियोस का, कंटेंट क्रिएशन का फोकस, ब्रांड क्रिएशन का फोकस अब जाके धीरे धीरे पता चल रहा है। सो ये एक मेजर डिफरेंस था जो मुझे लगता है।
ओके। और इमीडिएट भी अगर कोई YouTube पे या फिर इंस्टा पे आ जाए तो डे टू से उसको लीड नहीं आने वाली, ठीक है।
नहीं नहीं,
तो उसको एक यानी प्रॉपर एक साइकिल से जाना बहुत ज़रूरी है कि नंबर ऑफ वीडियोस इतने पोस्ट करने के बाद। पर मेरे को एक पता है कि वो वीडियोस आपके लाइफ टाइम रहेंगे।
हाँ, ये बहुत
वो वो जो वीडियो है आपको लगभग लगभग ऐसा नहीं है कि दो महीने तीन महीने, फिर वो आपको लाइफ टाइम रहेगा, क्योंकि YouTube में से वो वीडियो कहीं जाने नहीं वाला है। यही बाकी के कुछ प्लेटफॉर्म से वहाँ पे लाइफ टाइम के लिए नहीं रहेगा वो आपका।
हाँ, मतलब जो लिस्टिंग आप कर रहे हो, लेट्स से कोई एडवर्टीज़ वर्क को या फिर फेसबुक पे आपने एक कैंपेन रन किया है, सो जब जब तक आप उसमें इन्वेस्ट कर रहे हो तब तक वो लीड्स आएगी या फिर वो ऐड लाइव रहेगा।
स्पेंड कर रहे
बट YouTube पे, सोशल मीडिया पे अगर आप पर्सनल ब्रांड से करते हो या फिर खुद का पोस्ट कर रहे हो तो लाइफ टाइम उधर ही है। जब भी लोग सर्च करेंगे तब वो कंटेंट उधर दिखेगा। और ऐसा भी नहीं है, लेट्स से आज अगर आपके आपका ही एग्जाम्पल लेते हैं, अभी आपके चैनल पे कुछ ऐसे भी वीडियोज़ हैं जो पुराने हो गए एक दो साल पहले, फिर भी आपको कॉल्स आ रहे हैं कि मैंने वो प्रॉपर्टी देखा है रेडी टू मूव में, बट आपको बोलना पड़ता है कि वो चला गया, हमारे पास और ऑप्शन है।
चलो
सो, लोगों को ये समझना ज़रूरी है कि कंटेंट क्रिएशन क्यों ज़रूरी है और YouTube पे आपका लॉन्ग टर्म कितना आपको ग्रो हो सकता है। सो, आपको सामने आना बहुत ज़रूरी है इस मार्केट।
सही। तो ये ये जो कंटेंट क्रिएशन है, ये नॉर्मल फ़ोन से वगैरह भी लोग करते हैं, और आप ये बड़े गैजेट्स लेके इतने मेगापिक्सल का आपका कैमरा, ड्रोन शॉट्स वगैरह वगैरह, एक्सपेंसिव सारी चीज़ें, तो ये इससे क्या डिफरेंस आता है? यानी एक नॉर्मल क्वालिटी वीडियो और एक high quality video, normal quality sound और हाई क्वालिटी साउंड, ये सब चीज़ों से ये एल्गोरिदम में कुछ फ़र्क गिरता है YouTube के, इंस्टा के वगैरह?
अभी YouTube का एल्गोरिदम आप बोलने से बेटर अगर बोलोगे कि लोग ही एल्गोरिदम है, सो इसका मीनिंग क्या है कि लोगों को अगर आपके वीडियो पसंद आ रहे हैं तो बेसिकली एल्गोरिदम को समझ रहा है कि ये वीडियोस लोग ज़्यादा देख रहे हैं, सो मैं इसे और पुश करता हूँ।
ओके।
सो अगर आप एक सिंपल एग्जांपल लो कि अगर आप ले रहे हो एक करोड़ की प्रॉपर्टी एंड उसे जस्ट शो कर रहे हो एक नॉर्मल फ़ोन से, जस्ट कुछ भी दिखा रहे हो, सो जो एक करोड़ वाला पर्सन है जो लेने वाला है, सो उसके माइंडसेट में क्या रहेगा कि यार मुझे दिखाने वाला भी वैसा पर्सन चाहिए, मुझे अगर बेस्ट क्वालिटी मिल रहा नहीं है, क्योंकि अगर वो लिस्टिंग अभी जैसे 99 मैजिक्स पे अगर आप देखते हो तो जस्ट आपको फ़ोटोज़ दिखते हैं, नंबर्स दिखते हैं, ब्रोशर्स, प्राइस वगैरह, लेकिन आइडिया नहीं आता। वही अगर कोई सामने पर्सन प्रेजेंट कर रहा है, दिख रहा है, so it's a real thing.
real estate में आपको पर्सन टू पर्सन टच ज़रूरी है, हाँ, कि उसका क्रेडिबिलिटी कितना है, वो उसके पहले के वीडियोस कैसे है, वो क्या कर रहा है।
एंगेजमेंट हो जाती है, एंगेजमेंट हो जाती है।
सो ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी है। सो वीडियो क्वालिटी में अगर आप आज अच्छा वीडियो बना रहे हो, अगर आज आपकी अच्छी क्वालिटी है, वो लाइफ टाइम रहने वाला है उधर। सो इस हिसाब से आपको वीडियोस बनाने चाहिए कि यार ऐसा नहीं है कि अभी मेरा बजट कम है या फिर अभी मैं फ़ोन से कर लेता हूँ। वो एरा अलग था जब YouTube पे बोलते थे कि आप जस्ट स्टार्ट करो, फ़ोन ले लो और स्टार्ट करो, वो चला गया। अभी एल्गोरिदम को पता है कि हाई क्वालिटी कंटेंट ही कंज्यूम हो रहा है, सो आपको वो डिलीवर भी करना पड़ेगा। अगर आप सिर्फ ऐसे ही डालते रहोगे ऑडियो अच्छा नहीं है तो लोग देखेंगे नहीं, लोग देखेंगे नहीं तो एल्गोरिदम को लगेगा कि ये उतना रीच नहीं दे पाएगा, इसके लिए इसे पुश करना बंद करते हैं।
ओके।
सो ये एक इम्पैक्ट पड़ता है, बाकी कुछ नहीं।
तो Vinayak, जैसे तुमने बताया कि इसमें से लीड जनरेट होती है और बाकी भी प्लेटफॉर्म से लीड जनरेट करने के लिए, तो जो चैनल पार्टनर्स है उन्होंने ये प्लेटफॉर्म क्यों चूज करना चाहिए कि अब उनको आज ये वीडियोस Instagram, बाद में YouTube, ये सब चैनल्स पे आने की ज़रूरत क्या है? आज एक कोई भी नया चैनल पार्टनर ये सोच सकता है कि अब मैंने वो क्यों करना चाहिए, क्योंकि पोर्टल्स तो एस्टेब्लिश हो चुके हैं, बाकी भी चीज़ें हैं, ठीक है, और डिजिटल में भी, डिजिटल भी लोग करते हैं, यानी फेसबुक डिजिटल में, पर वहाँ पे वो इमेज डालते हैं, ये सब चीज़ें अभी तक होती थी, तो वीडियो फॉर्म की क्या ज़रूरत है?
ओके, सो अभी कोविड के बाद से video form and video creation काफ़ी ज़्यादा बूम हुआ है। बिकॉज़ अगर आप लेट्स से आप घर पे बैठे हो, आप इंस्टा नॉर्मली स्क्रॉल स्क्रॉल कर रहे हो एंड कोई प्रॉपर्टी या फिर कुछ ऐसा सैम्पल आपको दिख जाता है जो कि काफ़ी एंगेजिंग है, अच्छा लग रहा है, सो वो चीज़ उसमें आपको पूरा एक आइडिया मिल रहा है एक ही बार में देख के कि घर कैसा है, क्या है उसमें। और उसी जगह एक जस्ट इमेज है, मतलब सिर्फ एक लिविंग रूम का फ़ोटो डाल दिया, उधर लिख दिया प्राइस। सो इन दोनों चीज़ों को जब आप देखोगे तो यहाँ पर ज़्यादा आपका फोकस जाएगा। सो वीडियो फॉर्मेट जो है ये आगे काफ़ी चलने वाला है। और जैसे आपने लीड क्वालिटी का पूछा, सो जैसे पोर्टल्स है उस पर जब कोई पर्सन अपना नंबर शेयर करता है या फिर उसको इंटरेस्ट दिखाना होता है, सो वो लीड काफ़ी तक अ, मतलब शेयर्ड लीड आप उसे कह सकते हो। लेकिन YouTube पे या फिर सोशल मीडिया पे कैसे है, वहाँ पर पर्सन का कांटेक्ट दिया होता है या फिर डिस्क्रिप्शन में उनके व्हाट्सएप का लिंक वगैरह होता है। सो उसका फ़ायदा कैसा है, वो डायरेक्टली उस कंपनी के पास जा रहा है या उस पर्सन के पास जा रहा है। सो ऑब्वियसली वहाँ से वो लीड शेयर नहीं होगी। सो कस्टमर का भी कैसा होता है, लेट्स से अगर आज एक बंदा पुणे में आया है विज़िट करने, उसको देखना है, तो वो एक दिन में कितने ही प्रॉपर्टीज़ देख लेगा, कितना घूमेगा, कितना सैंपल समझेगा या फिर कितना प्रोजेक्ट समझेगा। सो और फिर भी अगर उसको एक प्रोडक्ट पसंद भी आए, फिर वो कहेगा कि मेरे फैमिली में देखना है, उनको पसंद करना है, तो उसमें टाइम भी चला जाता है। सो let's say कोई बाहर से दिल्ली में बैठा है पर्सन, उसको पुणे में इंटरेस्टेड है, उसको लेना है, YouTube खोलता है, उसमें वो सर्च करेगा कुछ प्रॉपर्टीज़, कोई पर्सन मिलेगा, उसके पास अभी बहुत सारे वीडियोस उसने बना के रखे हैं पुणे के प्रॉपर्टीज़ के। सो वही से एक तो वो फैमिली के साथ बैठ के YouTube पे बिंज वॉच कर रहा है पूरे वीडियोस कि हाँ ये ये प्रॉपर्टीज़ है, उसमें से यस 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 तीन चार प्रॉपर्टीज़ उसको पसंद आए, सिर्फ उसी प्रॉपर्टीज़ के बारे में वो उनसे कांटेक्ट करेगा।
घर में बैठ के ही वो सब सर्च करता है,
सो टाइम काफ़ी दोनों का सेव हो रहा है, कस्टमर का भी, चैनल पार्टनर का भी। सो ये एक डिफरेंस है। इमेज कंटेंट में जैसे पहले होता था कि फेसबुक पे भी आप ऐड अभी भी देखते हो कुछ ऐड, सो एक इमेज और एक वीडियो में यही डिफरेंस है कि इमेज में आपको सिर्फ एक स्टिल्स दिख रहा है, ज़्यादा आइडिया नहीं आ रहा। ऑडियो लोगों को, मतलब अगर आप एक ऐड क्रिएट कर रहे हो तो ऐड ऐसी होनी चाहिए, विजुअली अपीलिंग होनी चाहिए, ऑडियो मतलब लोगों को सुनना अच्छे से आना चाहिए, और आ, उसके पीछे मोटिव क्या है, ये ये चीज़ें अगर आप अच्छे से पैक करके एक वीडियो फॉर्मेट में बना रहे हो ना, तो वो ज़्यादा आपको लीड, क्वालिटी लीड जनरेट करेगा। और एक चीज़ है, जैसे अगर हाई क्वालिटी प्रोडक्ट है, मतलब आप ten C R twelve C R का प्रोडक्ट बेच रहे हो, सो पोर्टल्स पे कस्टमर डालने को थोड़ा हेजिटेट करेगा, क्योंकि उसको पता है कि अगर यहाँ पर मेरा नंबर शेयर हो जाता है तो मुझे काफ़ी कॉल्स आने वाले हैं।
यानी इंक्वायर करने को ये होगा।
यस यस, काफ़ी कॉल्स आएंगे, उसको भी डिस्टर्बेंस होगा।
हाँ, क्योंकि एक लीड वहाँ पे कम से कम दस से पंद्रह चैनल पार्टनर्स का इसमें मिनिमम शेयर हो जाती है और वो सबके पास आ जाती है।
राइट, सो उसमें वही दिक्कत है। लेकिन YouTube पे कैसा है, अगर आप अच्छे से आ, कोई एक पर्सनल ब्रांड है, जैसे कि मैंने कहा, सो कोई ऐसा बंदा है जो उस लेवल का प्रोडक्ट को जस्टिफाई कर रहा है अपने वीडियो में, सो सामने वाले को भी लगेगा कि यार he is a good guy और अपने को इसके साथ कनेक्ट करना चाहिए। और उसको पता है एक बार इससे कनेक्ट किया so he will be guide he will be guiding us through his journey. So वहाँ पर लोग आजकल ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं। सो और लोग भी पुणे में भी, इंडिया में भी लोग काफ़ी वीडियो क्रिएशन में अभी आ रहे हैं और अपना quality day by day increase कर रहे हैं।
तो Vinayak, जैसे तुम बोल रहे थे कि जो लीड की क्वालिटी है वो यहाँ से बेटर आती है, तो इसके लिए कुछ जस्टिफाई कर सकते हो तुम कि यहाँ से ही क्यों लीड अच्छी आती है, बाहर की लीड से ये लीड क्यों बेटर है, तो इसके ऊपर कुछ थोड़ा सा आप।
ओके, सो जैसे कि अगर आप YouTube पे या फिर फेसबुक पे या फिर गूगल पे, इन तीनों प्लेटफॉर्म पे सर्च करते हो प्रॉपर्टीज़, सो एग्जाम्पल मैं देता हूँ कि गूगल पे आप पहले गए, कोई प्रॉपर्टी का आपको नेम एंटर किया, वेबसाइट पे गए, पहले ही आपको पॉपअप आएगा, आपका नेम एंटर करो, फ़ोन नंबर एंटर करो। सो कस्टमर को देख प्रोडक्ट देखने से पहले ही आप उसे पॉपअप दे रहे हो कि फिल योर फॉर्म.
हाँ, इन्फॉर्मेशन दे दो।
हाँ, तो वहाँ पर एक तो वो डिस्टर्ब होता है, तो वो क्लिक अगर उसने कर दिया वहाँ पर उसको फिर हंड्रेड कॉल्स चालू हो जाएंगे डे के। कस्टमर को आज ये समझने लग गया है कि अगर मैंने एक बार नंबर ड्रॉप किया तो मेरे को कॉल्स आना शुरू।
यानी वेबसाइट हो या किसी भी पोर्टल, यानी ये जो भी पोर्टल्स है ये सब पोर्टल में सेम ही चलता है। वो जब तक आप आपका नंबर नहीं डालते, वेरीफाई नहीं कराते नंबर, तब तक आपको आगे की इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती,
हाँ, ब्रोशर्स भी डाउनलोड नहीं कर सकते।
क्योंकि उनका वो बिजनेस मॉडल ही वही है ना। उनको अगर वो पोर्टल्स को या वेबसाइट्स को या अगर लीड आएंगी तो भी वो लीड तो चैनल पार्टनर्स को और बिल्डर्स को सेल कर पाएंगे, और वो सेल करने के बाद में ही उनको पैसा मिलेगा।
हम्म और Instagram YouTube पे कैसा है, आपको कंटेंट क्रिएट करना है, उनका ये फोकस नहीं है कि आप लीड जनरेशन करो तो ये मेरे प्लेटफॉर्म पे आप वीडियो डाल सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। उनको है कि आप सिर्फ अच्छा क्वालिटी कंटेंट हमारे प्लेटफॉर्म पे डालो ताकि लोग हमें हमारे प्लेटफॉर्म पे रहे। सो, अगर कोई कस्टमर उस प्रोडक्ट को देखना चाहता है, उसने YouTube पे सेम नाम से सर्च किया, प्रोडक्ट उसको मिला, सो पहले ही उसको सारा डिटेल्स मिल रहा है, सैम्पल देखने मिल रहा है और प्रोजेक्ट के डिटेल्स मिल रहे हैं, प्लस उस बंदे का नंबर भी रहेगा। वहाँ पे क्लिक किया तो डायरेक्टली इंटरेस्टेड बंदा, जो क्लाइंट इंटरेस्टेड है वो तभी आपको कॉल करेगा और सामने से करेगा।
पर्सनली कांटेक्ट कर पाएंगे, जि, जिस जिसको आप देख रहे हैं, जिसको व्यू कर रहे हैं, उसको पर्सनली कांटेक्ट कर पाएंगे।
हाँ, और चैनल पार्टनर्स के लिए भी ये काफ़ी बेनिफिशियल है, क्योंकि अगर आप पोर्टल्स पे जाते हो तो आपको सामने से कॉल करना पड़ता है कस्टमर को, तो कस्टमर को वो एक डिस्टर्बिंग फैक्टर हो सकता है, लेकिन YouTube पे आपको सामने से कॉल आने वाला है। सो ये काफ़ी एडवांटेज है कि क्वालिटी लीड आपको आ रहा है। सो ये काफ़ी
यानी इसके केस में अलग ये है कि पुश मार्केटिंग और पुल मार्केटिंग, जहाँ पे हम पोर्टल्स यूज कर रहे हैं वहाँ पे हम पुश मार्केटिंग कर रहे हैं, जहाँ पे हम कस्टमर्स को पुश कर रहे हैं कि लो लो लो। और अगर ये जो चैनल्स है, YouTube है, Instagram है और वीडियोस है, यहाँ पे हम उनको पुल कर रहे हैं, ठीक है।
तो लॉन्ग टर्म में आप जितना अच्छा करोगे उतना आपको ये मिलेगा, क्योंकि अगर let's say मैं हूँ, मुझे भी अगर प्रॉपर्टी लेनी है, बट मैं आज नहीं लूँगा, मैं चार पाँच साल बाद लेने वाला हूँ, तो फिर भी अगर मेरे को कोई ऐसा बंदा पसंद आ जाता है कि यार ये अच्छा प्रेजेंट कर रहा है या फिर मेरे को इनके वीडियोस पसंद आ रहे हैं, सो मैं उनको सब्सक्राइब करके
और वहाँ पे वहाँ पे आपका जो चैनल पार्टनर है उसका नॉलेज भी आपको पता चलता है वो वीडियो फॉर्म पे, यानी सरप्राइज नहीं मिलेगा आपको कोई, उसका पूरा जो भी पोर्टफोलियो है या जो है वो वहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा।
राइट राइट
एक सही बात है वो।
हाँ, और पोर्टल्स पे पर्सन नहीं रहता है, सामने कौन है अपने को पता ही नहीं है, अपन रैंडमली आंख बंद करके जस्ट अपना नंबर दे रहे हैं। सो यहाँ पर वैसा नहीं है, आपको पता है कि सामने कौन है, किससे आपकी बात होने वाली है।
YouTube का ये काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट है। और एक बात, जैसे नाइन्टी नाइन मैजिक या फिर कोई भी पोर्टल है या फिर ऐड है, तो वहाँ पे आपको कैसे एक बजट सेट करना पड़ता है, अमाउंट लगानी पड़ती है। अगर वो ख़त्म हो जाता है, आपकी ऐड डाउन हो जाएंगी। सो ये एक उसका डिसएडवांटेज बोल सकते हो। और इसका एडवांटेज ऐसा है कि अगर आप एक बार आज वीडियो बना लेते हो, ये वहीं पर रहने वाला है। सो आपका कस्टमर आज, कल या फिर एक साल बाद भी सर्च करेगा, तभी भी आप उसे कनेक्ट कर सकते हो। तो इसको आपको रेगुलर बेसिस पे कंटेंट क्रिएट करना पड़ेगा। अगर आप इंडिविजुअल क्रिएटर हो, तो अगर आप प्लान करते हो कि मैं मंथ में फाइव वीडियोस पोस्ट करूँगा, टेन रील्स पोस्ट करूँगा, तो अगर आप वैसा टू थ्री मंथ्स तक करते जाओगे ना, तो एल्गोरिदम को भी समझेगा कि this guy is consistent and regularly इनके चैनल पे पोस्ट आते रहते, तो कहीं ना कहीं वो धीरे धीरे आपको रीच बढ़ाते जाएगा, क्योंकि उसको भी उसके प्लेटफॉर्म पे लोग चाहिए। सो ये एक इसका काफ़ी बेनिफिट है। और एक बात, जैसे Instagram, YouTube या फिर गूगल हो गया, सो अगर आप पोर्टल्स या एड्स लगाते हो तो वो एरिया स्पेसिफिक होते हैं, लेकिन YouTube का वैसा नहीं है। अगर आप आज पुणे में भी वीडियो डाल रहे हो तो किसी फॉरेन कंट्रीज़ में भी उसने सर्च किया पुणे में क्या चल रहा है, तो वो कंटेंट आपका भी उधर दिखेगा, उसको भी विजिबल होगा। उसके लिए अगर आप YouTube पे एक और टूल है, अगर आप मल्टीपल लैंग्वेजेस में भी वीडियो क्रिएट करना चाहते हो, तो पहले क्या होता था, लोग अलग अलग चैनल बनाते थे, हिंदी, मराठी, इंग्लिश, तमिल वगैरह, डिफरेंट लैंग्वेजेस के चैनल वो क्रिएट करते थे खुद के नाम से। लेकिन आज ऐसा अपडेट आया है कि आपको सिर्फ ऑडियो डब करना है आपका दूसरे लैंग्वेजेस में, और कस्टमर को उधर ऑप्शन है कि वो लैंग्वेज चेंज करके देख सकता है। सो एक ही वीडियो बनाना है और मल्टीपल ऑडियोज उसमें आपको इंटीग्रेट करने हैं। सो ये भी एक काफ़ी बेनिफिट है। तो वर्ल्ड वाइड भी आपका व्यू काफ़ी बढ़ता जाएगा।
तो आप आपके क्लाइंट्स के लिए वो भी करते हैं जो लैंग्वेजेस का जो है, अगर किसी को हिंदी से,
हाँ, जिनको स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है, मतलब उनको वर्ल्ड वाइड भी करना है, तो हम उनके लिए ये भी कर सकते हैं।
तो ये बात तो सही है, पर मुझे एक जानना है Vinayak कि कोई ऐसा आ, कोई ऐसी पर्सनैलिटी है कि जिसको आप बोल रहे हैं कि ये ब्रांड की वजह से फ़ायदा हुआ, या ये जो ब्रांड क्रिएशन के बाद में आज उसको एक अलग लेवल की सक्सेस मिली, ऐसे कोई एक्सपीरियंस या ऐसे कोई आ, है लोग जिसको आप बता पाएंगे?
हाँ, काफ़ी सारे चैनल्स हैं, इंडिया में भी है, बाहर भी है। इंडिया के कुछ एग्जांपल्स दूंगा। एक एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूँ। Let's say आज आप एक डेवलपर हो एंड आपको एक प्रोडक्ट लॉन्च करना है पुणे में, एंड uh, कुछ चैनल्स ऐसे हैं जैसे रवि केवल रमानी या फिर रफ़ीक मर्चेंट। सो उनका रीच काफ़ी ज़्यादा है, उनको काफ़ी लोग फॉलो करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं और real estate का ही ऑडियंस है। सो आज अगर आप पुणे में एक प्रोडक्ट लॉन्च करते हो और आपको काफ़ी वाइड उसको टारगेट करना है ऑडियंस में। सो ज़्यादा से ज़्यादा आप एक बजट लगा सकते हो या फिर पेड कैंपेन्स वगैरह कर सकते हो, लेकिन उसका रीच कितना होगा आपको इतना आइडिया नहीं है। लेकिन इसमें कैसा होगा, आज अगर आपने उनको प्रमोशन के लिए बुलाया, एक बार में अगर वो एक पोस्ट कर देते, एक रील बनाते, एक छोटा सा आपका शाउट आउट भी अगर दे देंगे तो भी उनका रीच काफ़ी ज़्यादा है। तो वन टाइम में आपको ऑर्गेनिक रीच मिल रहा है रादर देन पेड कैंपेन्स।
ऑर्गेनिक रीच में।
और कंटेंट क्रिएशन भी जो कर रहे हैं, मतलब उन्होंने जब से स्टार्ट किया, उनका मोटिव था कि हमारे कस्टमर्स को हम कुछ तो दिखाएं वीडियोस के फॉर्मेट में, तो उनका वो मोटिव था। लेकिन आज जब उनका इतना चैनल बूम हो चुका है, उनको उसका मोनेटाइजेशन भी ऐसा मिल रहा है कि YouTube भी उनको एक तो पे करता है कंटेंट क्रिएशन के लिए एड्स के थ्रू, एंड दूसरा डेवलपर्स भी उनको पे कर रहे हैं कि आप आके हमारा प्रमोशन कीजिए। सो दोनों तरफ से उनको बेनिफिट है वैसा।
तो ब्रांड क्रिएशन का ये
सो ये इन द एंड फिर से एक ब्रांड डेवलपमेंट के कुछ फ़ायदे हैं।
तो मैंने कहा आप स्टार्टिंग में बोल रहे थे कि आप जब शूट करने जाते तो आपको वहाँ पे कुछ चैनल पार्टनर्स मिलते वगैरह, तो आपको कभी किसी ने पूछा है कि एग्जैक्टली ये क्या है, कैसा है, कैसा वर्क होता है, या फिर आपके बिजनेस के बारे में आप जब चैनल पार्टनर्स को मिलते तो कैसे बताते और क्या समझाते, वो हमको ही बताइए ज़रा।
अच्छा ठीक है, लेट्स से मैं आज आपसे मिलने आया हूँ, आपने सेम क्वेश्चन किया। सो, ये क्वेश्चन काफ़ी रियल्टर करते हैं कि यार इससे फ़ायदा भी होता है क्या, क्यों करना चाहिए। तो जैसे आप रियल्टर्स बोलते हो कि the best time to buy is now, so अगर आप आज लोगे तो आपका प्रॉपर्टी अप्रिसिएशन होगा, ये सब चीज़ें। सो, अगर आप ऑर्गेनिकली एक ऐसा प्लेटफॉर्म क्रिएट करना चाहते हो जहाँ पर आपको और स्पेंड ना करते हुए लीड्स कंटिन्यूसली आए या फिर आपका एक नाम मार्केट में कंटिन्यूसली रहे, तो आज से आपको स्टार्ट करना पड़ेगा। लेकिन मैं ऐसा देखता हूँ कई सारे लोग जो है चैनल पार्टनर्स क्या करते हैं, अपने ही फर्म में से कोई बंदा देते हैं, उसके हाथ में कैमरा पकड़ा देते हैं कि हाँ भाई तू शूट कर ले, किसी को बोल देंगे तो एडिट कर ले। लेकिन उनका मेन काम है सेल्स करना, उनको उस चीज़ में ज़्यादा स्पेसिफिकेशन है या फिर उस चीज़ के बारे में ज़्यादा पता है। यहाँ पर कैसा है, अगर आप इसी हिसाब से इस चीज़ को देख रहे हो कि हाँ मेरे को जस्ट एक वीडियो डालना है, ये सैम्पल दिखाना है, मेरे को कॉल आना चाहिए, तो ये गलत अप्रोच है। यहाँ पर आपको कैसा है, जैसे आप एक, एक सीड प्लांट कर रहे हो आज, कल उसका फ्रूट नहीं आने वाला, उसको धीरे धीरे टाइम लगेगा, आपको उसको और पानी देना पड़ेगा, काफ़ी चीज़ें हैं, फिर उसके बाद सीड एक फ्लावर आएगा, उसके बाद फिर धीरे धीरे फ्रूट्स आएगा। सो YouTube भी एक ऐसा है, अगर आप आज से वीडियोस बनाना स्टार्ट कर रहे हो, आपका एक एक वीडियो आपका एक छोटा छोटा सीड है। कोई सीड जल्दी ग्रो हो जाएगा, कोई सीड को टाइम लगेगा। इसका मतलब कोई वीडियोस को जल्दी व्यूज़ ज़्यादा आएंगे, किसी को नहीं आएंगे। बट ऐसा नहीं है कि लीड्स आपको नहीं आ रहे हैं, आपको उसको कंसिस्टेंटली करते रहना होगा। ये चीज़ एक तो मैं पहले बोलता हूँ। और अगर आप आज से शुरू करोगे तब जाके एक दो साल बाद आपका चैनल एक अच्छे लेवल पे पहुँचा होगा, तब वहाँ से आपको फ्रूट्स मिलना स्टार्ट होंगे। आप ऐसा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि मैं आज ये चैनल खोल दूंगा तो मेरे को कल से लीड्स आना स्टार्ट हो जाएगा। सो, ये काफ़ी मेन अप्रोच होना चाहिए एक रियल्टर का कि अगर मैं आज कर रहा हूँ YouTube तो आउटसोर्स करूँ या फिर किसी प्रोफेशनल बंदे को ही हायर करके ये सब काम करवाऊँ, क्योंकि अगर आप खुद ही सब कुछ करोगे तो बिज़नेस कौन करेगा। आप, आप, अगर आपका टोटल फोकस सिर्फ ये होगा कि मेरे को real estate में लीड्स भी जनरेट करने हैं, क्लाइंट को भी दिखाना है, वीडियोस भी बनाना है, तो ये सारी चीज़ों में आप ज़्यादा एक्सपोनेंशियली ग्रो नहीं कर पाओगे। आपको हर चीज़ के लिए अलग-अलग पर्सन रखना पड़ेगा, तभी आप।
नहीं, उसमें उसमें एक्चुअली मेरा ये पूछना है आपको कि जो प्रोफेशनल है उस उसका शूट किया हुआ वीडियो और एक नॉर्मल इंसान का शूट किया हुआ वीडियो, उसमें क्या डिफरेंस आता है?
ओके, लेट्स से हम कोई एक प्रॉपर्टी शूट कर रहे हैं तो पहले हम सैंपल देख लेते हैं कैसा है क्या है, लाइटिंग किधर से आ रही, लाइटिंग कैसे अच्छी है। दूसरा चीज़, जब एक रियल्टर अंदर जाता है शूट करने के लिए तो हम उनको गाइड करते हैं कि क्योंकि हमने अभी इतने वीडियोस बना लिए तो हमको सैंपल भी कोई कोई ऐसा होता है कि हमने चार पांच बार शूट किया हुआ है तो हमको हम हर वीडियो में कुछ ना कुछ अलग ट्राई करते हैं। मतलब लेट्स से किसी के लिए अलग एंगल में बनाए तो इनके लिए बोलते हैं कि थोड़ा सा आप ऐसा करो, तो उनको एक तो ये बेनिफिट मिलता है। अगर आप नॉर्मल वीडियोस की बात करोगे तो वो कैसे करते हैं, वन टेक में ही दिखाते हैं, मतलब ये लिविंग है, ये डाइनिंग है, तो एक ही बार में आप जा रहे हो, कस्टमर को ठीक से रूम दिखने ही नहीं मिल रहा है। वाइड एंगल का ज़्यादा यूज़ नहीं हो, होता है, कभी-कभी लाइटिंग का इशू आ जाता है। अगर एक ही टेक में आप फ़ोन से जाते हो ना, अगर लाइट आपके पीछे है तो आपके फेस काफ़ी डार्क हो जाता है। सो ये सारी चीज़ें आपको एक प्रोफेशनल हेल्प करता है उसके लिए।
ओके, तो लेंसेज वगैरह का भी इसमें बहुत इफेक्ट आता है, यानी जो लेंसेज यूज़ करते हैं आप तो उसका भी इफेक्ट आता है।
हाँ। हाँ, तो अभी हम शूट्स में टू थ्री लेंसेज यूज़ कर सकते हैं। अ, जब इंट्रोडक्शन का पार्ट होता है तब हम एक प्राइम लेंस यूज़ करते हैं जिसमें आप पे फोकस हो, बैकग्राउंड थोड़ा ब्लर हो, क्योंकि आप अभी इंट्रोडक्शन दे रहे हो, आप प्रोडक्ट के बारे में समझा रहे हो। सो टेक्स्ट वगैरह जो आ रहा है वो आपके लेफ्ट साइड में या राइट साइड में या फिर स्क्रीन पे आपको दिखेगा। उसके बाद जब सैम्पल फ्लैट टूर होता है तब आपको वाइड एंगल यूज़ करना चाहिए, क्योंकि तब आपका फ्लैट कैसा है उस पर ज़्यादा फोकस होना चाहिए, वो एक चीज़। और किट लेंस भी आप कभी-कभी यूज़ कर सकते हो जिसमें इंट्रोडक्शन प्लस रील आप जब बना रहे हो तो उसमें भी आप उसे यूज़ कर सकते हैं।
ओके, और ड्रोन शॉट्स वगैरह जब आप लेते हैं तो वो वो
हाँ, ड्रोन का काफ़ी इसमें इम्पोर्टेंट पार्ट है, क्योंकि कस्टमर को एरिया अगर पता नहीं है या फिर उसको कनेक्टिविटी देखनी है तो इसका एक काफ़ी इम्पैक्ट पड़ता है। कोई कोई वीडियो में क्या करता है, कार में बैठे अ, क्या फ़ोन ऐसे ही लगा है और रोड से जा रहे हैं, वो प्रोफेशनली भी दिखता नहीं। अगर आप एक अच्छा प्रोडक्ट बेच रहे हो और उसे अच्छे से प्रेजेंट नहीं कर रहे हो तो उस वीडियो का भी कोई आ, मतलब नहीं। तो अगर आप एक कनेक्टिविटी एक्सप्लेन करना है आपको और ड्रोन व्यू दिखा रहे हो ना, सो वो कस्टमर को भी लगेगा कि यार ये प्रोफेशनली कितना अच्छा साउंड कर रहे हैं, उनका क्वालिटी कितना अच्छा है। तो वो चीज़ें भी लोगों को मतलब ऐसा कोई बोलता नहीं कि यार अच्छा है, बट सबकॉन्शियसली उनको वो दिखने में समझ जाता है। वो कंपैरिजन स्टार्ट करेंगे, अगर आप कोई ख़राब वीडियो उनके सामने आ गया तो उनको समझेगा कि यार हम इनको ही फॉलो करना चाहिए। सो, एक एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूँ। जैसे एफ़ वन के जो रेसेस होते हैं उसमें जो फार्मूला वन के जो कार्स है उसका जो ड्राइवर है, सो, अगर आप उस ड्राइवर को एक नॉर्मल कार दे, दे दोगे तो वो उस लेवल को मैच नहीं कर पाएगा।
फॉर्मूला वन,
जैसे एफ़ वन को, एफ़ वन कार को आप ये समझे यूट्यूब, और ड्राइवर आप खुद हो रियल्टर। सो अगर यूट्यूब आपको काफ़ी रीच देने वाला है, लेकिन अगर आप एज अ ड्राइवर आप उस लेवल को मैच नहीं कर रहे, whether it is your presentation, content quality, अगर ये सब चीज़ें आपका अच्छे से मैच नहीं हो रहा है तो वो गाड़ी का भी फ़ायदा नहीं ना। आपको उस चीज़ को मैच करने के लिए खुद को भी उस चीज़ के लिए कैपेबल बनाना पड़ेगा। इसलिए प्रोफेशनली ये सारी चीज़ें आपको लेके चलनी पड़ेगी, क्योंकि लॉन्ग टर्म वो आपका उधर रहने वाला है।
यानी फार्मूला वन की गाड़ी के लिए फार्मूला वन का ड्राइवर भी चाहिए, नॉर्मल ड्राइवर से नहीं होगा।
ज़रूरी है। <laughs> नहीं, नहीं होगा।
अभी तुमने जो बोला वो जस्टिफाई होता है, पर ऐसे भी कुछ लोग हैं real estate में कि जो इंट्रोवर्ट है, नहीं कर सकते, वो कैमरा फेस नहीं कर सकते, वो आके बात नहीं कर सकते, तो उन्होंने भी ख्वाब देखना नहीं चाहिए कि फिर कि मैं फार्मूला वन में
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। अगर let's say आपको भी करना है बट आपको सामने नहीं आना, आपको प्रेजेंट नहीं करना या फिर आप थोड़ा सा ये हो, सो उस केस में आप एंकर को uh, सामने ला सकते हो आपके ब्रांड के लिए। अभी एंकर को सामने लाना मतलब क्या, जैसे आपके कंपनी के नाम पे चैनल है एंड उसके अंडर थ्री टू फोर पीपल है जो जाके प्रोजेक्ट समझा रहे, एक्सप्लेन कर रहे हैं। सो वहाँ से भी आपको एक कंपनी का आप ग्रो कर सकते हो, क्योंकि वो एज अ फेस तो दिख रहा है, पर्सन है सामने, प्रॉपर्टी दिखा रहे हैं, समझा रहे हैं, और कस्टमर उन पे ज़्यादा ट्रस्ट करता है। मतलब फीमेल अगर होस्ट हो या फिर आ, कोई खुद ब्रांड कर रहा है तो कस्टमर उन पे भी ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं और उनके वीडियोस भी ज़्यादा कंज्यूम करते हैं।
एंकर हो, हाँ।
तो हम जैसे सर्विस भी देते हैं ना कस्टमर।
तो अभी आपके केस में क्या होता है, आप आप एंकर्स के साथ में भी वो शूट करवा देते
हाँ हाँ तो हमारे कुछ क्लाइंट ऐसे भी हैं जो एंकर्स के साथ भी करते हैं, जो खुद भी करते हैं।
ओके।
तो लेट्स से कोई फर्म है जिनको सामने नहीं आना, तो हम उनके लिए भी कभी कभी एंकर हायर करके देते हैं या फिर वो भी उनके टीम से।
यानी आपकी सर्विसेज में ही है वो।
यस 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 और हाँ तो अब वो बताता हूँ।
तो एग्जैक्टली क्या क्या सर्विस आप देते हैं?
सो लेट्स से अगर आप इंडिविजुअल फर्म है, अगर आपका बड़ा फर्म है और अगर आपका छोटा फर्म है, तो उसमें पहले तो हम सजेस्ट करते हैं अगर आपका छोटा फर्म रहेगा ना तो आप खुद करो, उससे लॉन्ग टर्म में आपको ज़्यादा बेनिफिट रहेगा क्योंकि कस्टमर आपको देखेगा, जब विजिट पे आएगा तो आपसे ही मिलेगा, तो उसका ट्रस्ट और बढ़ेगा।
ओके।
ये एक चीज़ हो गया। और अगर आपका फर्म बड़ा है, आप सामने नहीं आना चाहते, उस केस में हम एंकर हायर करके देते हैं या फिर वो खुद हायर करते हैं उनको जो भी बेस्ट सूटेबल मॉडल लगेगा। देन हम उनके साथ शूट शेड्यूल करते हैं, एंकर को एक्सप्लेन करते हैं कि कैसे प्रेजेंट करना है या फिर क्या क्या बोलना है या कितने पॉइंट्स अपने को वीडियोस में कवर करने हैं। पहले उनको वो सब चीज़ें समझाते हैं, फिर उनके हम शेड्यूल करते हैं। मंडे टू फ्राइडे के बीच में ही हम शूट्स करते हैं एंड हमारे मल्टीपल शूट्स डेली चलते हैं। सो, मतलब कोई पर्सन अलग शूट पे है तो कोई अलग, तो हमारा टीम डेडिकेटेडली है जो अपलोडिंग भी संभालता है, प्लस शूट्स वगैरह एडिट्स, तो सब अलग अलग चीज़ करते हैं। तो हम एक रियल्टर को एंड टू एंड सर्विस देते हैं। जैसे अगर आप आज ऑनबोर्ड हो जाते हो तो आपको अगर आप इंडिविजुअली प्रेजेंट करने वाले हो तो आपके शेड्यूल्स आपको मिल जाएंगे कि कब कब आपका शूट रहेगा, उस टाइम पे आपको आना है, प्रोजेक्ट पे आपका प्रेजेंटेशन करना है, देन जाना है। उसके बाद का जो भी प्रोसेस है, एडिटिंग, फिर उसके बाद जो भी टेक्स्ट वगैरह ऐड करना है, ब्रोशर्स ऐड करने हैं, अपलोड करना है, टाइटल थंबनेल टेक्स्ट कैसा होना चाहिए, हैशटैग्स क्या क्या यूज़ करने चाहिए, तो वो सारा जो चीज़ें हैं वो हमारी टीम ही करती है।
अच्छा, यानी आपके पास उसके लिए एक अलग से स्पेशलाइज्ड टीम है।
यस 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 तो सिर्फ आपको प्रेजेंट करना है, आपको जो काम आता है वो आपको बेस्ट करना है बस।
ओके।
तो आप सेल कर सकते हो अच्छे से, सो आपको वही करना है। सो इसीलिए हम एंड टू एंड सर्विस देते हैं। और जो क्लाइंट्स एंकर्स के साथ करते हैं सो उनको अलग शेड्यूल मिल जाते हैं, सो वो उस हिसाब से शूट्स करते हैं। ईस्ट वेस्ट मतलब पूरा पुणे।
ओके, पुणे में पूरा east west north south सारा।
हाँ हाँ, Pune, all over Pune, yes yes yes. And किसी का स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है, कभी मुंबई या फिर कहीं और शूट पे जाना है तो हम क्लाइंट के साथ ही जाते हैं। और कुछ क्लाइंट्स हमारे अब्रॉड में भी है, सो रिसेंट हम दुबई में भी गए थे शूट पे, सो वहाँ पर भी हम एक फिफ्टीन डेज शूट करके आए।
क्या बात है। तो ये एक्चुअली कितना ज़रूरी है, यानी आज ये जो क्लाइंट्स आपके साथ जुड़े हैं तो अ, इसके पीछे जो प्रोफेशनलिज्म है, तो एक्चुअली प्रोफेशनलिज्म में क्या अलग होता है? यानी आज बाकी भी बहुत सारे अ, आज जैसे आपने थोड़ी देर पहले बोल रहे थे कि कुछ कुछ लोग हैं कि जो वेडिंग भी करते हैं, प्री वेडिंग भी करते हैं, नेचर भी करते हैं और real estate भी करते हैं, और तुम स्पेसिफिकली real estate करते हो, तो डिफरेंस क्या है यानी ये सब चीज़ों में, यानी अगर आइडेंटिफाई करना हो कि स्पेशली आपके साथ क्यों जाए,
ओके, तो अभी हमने दो तीन साल से इसी चीज़ में कर रहे हैं। सो राइट फ्रॉम प्रोडक्ट, मतलब जो अपना प्रीमियर प्रो वगैरह है, तो हमने स्टार्टिंग से सारा पेड लिया है, लाइसेंसिंग वगैरह। प्लस उसके साथ साथ जब अगर आपका चैनल मोनेटाइज्ड है, सो अगर आप कॉपीराइट कंटेंट उस पर पोस्ट करते हो तो वहाँ पर आपको मोनेटाइजेशन में प्रॉब्लम आता है। So stock images, stock videos या फिर जो पेड म्यूज़िक रहता है वो भी आपको लेना पड़ता है। सो ये सब,
तो स्पेसिफिकली तुम वो real estate के लिए करते हो।
हाँ, तो वो सब चीज़ें real estate वालों को नहीं पता कि ये सब चीज़ें भी करना चाहिए, क्योंकि वो कोई भी म्यूज़िक उठा लेंगे उसमें डाल देंगे तो कॉपीराइट आता है। वैसे उसका कुछ लॉस नहीं है रियल्टर को, क्योंकि उनका मेन सोर्स है कि लीड्स आने चाहिए और वहाँ से हमको ये करना। बट अगर किसी कंटेंट क्रिएटर को अच्छे से ग्रो करना है, फिर ब्रांड जैसे मैंने कहा उनको बिल्ड करना है, तो उनके लिए हम ये सब सर्विस प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पे उनका म्यूज़िक लाइसेंसिंग प्लस वीडियो में जो जो भी अलग अलग वीडियोस हम उस पर यूज़ कर रहे हैं वो भी लाइसेंस्ड रहता है। उसके बाद मार्केट में क्या क्या नया चीज़ें आ रहा है, मतलब क्या क्या इक्विपमेंट्स आ रहा है, उसका यूज़ केस real estate में क्या होगा या फिर हम कर सकते हैं क्या, ये चीज़ हम काफ़ी ज़्यादातर उस चीज़ में रहते हैं। और हमारी टीम में सारे ही लोग वीडियोग्राफी इस चीज़ों से काफ़ी इन्फ्लुएंस्ड है, तो हमेशा कुछ ना कुछ देखते रहते हैं कि क्या क्या आ रहा है, या फिर अगर कोई कोर्स आया है, ऐसे कुछ सेमिनार्स भी होते हैं तो वो भी हम अटेंड करते हैं। एंड वही कोशिश करते हैं कि इस चीज़ को हम इसमें इनपुट कैसे कर सकते हैं, कि वीडियो अलग कैसे बना सकते हैं, क्योंकि आपको YouTube पे अगर आपको ग्रो करना है ना तो एंटरटेन करना पड़ेगा, प्लस इन्फॉर्मेशन आपको देना पड़ेगा अच्छे से। ये चीज़ अगर आप एक साथ करोगे ना तो आप अच्छे से ग्रो कर पाओगे, क्योंकि अगर आप सिर्फ एक स्टिल वीडियो बना रहे हो जिसमें सिर्फ प्रॉपर्टी दिखाई और एक ही वीडियो आपका सेम ही दिख रहा है ना, तो कस्टमर को भी वो बोर हो जाएगा।
ओके। हम्म, सब्सक्राइबर भी उससे आपका बोले यार ये एक ही एक ही पोजीशन में खड़ा रहता है, एक ही पोजीशन में जा रहा है, एक ही पोजीशन में शूट कर रहा है, और फिर वो अगला वीडियो नहीं देखेगा वो सस।
और कस्ट ड्रॉप हो सकता है, हाँ, नहीं देखेगा, हाँ, क्योंकि YouTube पे जाते ही लोग रिलैक्स करने, आज ऑफिस से छुट्टे चलो थोड़ा सा रिलैक्स कर लेते, देख लेते। अगर आप प्रॉपर्टी भी थोड़ा सा अच्छे से वे में प्रेजेंट कर रहे हो, थोड़ा सा उसमें फ़न कुछ रहेगा या फिर कुछ अलग शॉट्स है, तो वो भी उनको पसंद आएगा। क्योंकि उनको सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेशन चाहिए, वैसे वाले वीडियोस भी बनते हैं, बट अगर आप थोड़ा सा उसमें एंटरटेन भी करोगे ना तो उनको पर्सनल टच भी काफ़ी अच्छे से बढ़ बढ़ता है।
तो अभी Vinayak सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट आपको चैनल पार्टनर की तरफ से किस फॉर्मेट के लिए आ रही है, यानी किस चीज़ के लिए आ रही है? क्योंकि बहुत सारे अलग अलग फॉर्मेट है, कोई पॉडकास्ट करता है, कोई फुल वीडियोस बनाता है, कोई रील्स बनाता है, और उसके पीछे नहीं अभी अगला ट्रेंड क्या है? चैनल पार्टनर क्या सोच रहे हैं? आगे जो भी आपके साथ काम कर रहे हैं या फिर आगे जो दूसरे चैनल पार्टनर्स है उन्होंने किस चीज़ पे फोकस करना चाहिए?
ओके, सो ज़्यादातर अभी शॉर्ट फॉर्म कंटेंट ही चल रहा है क्योंकि लोगों का भी अटेंशन स्पैन कम होते जा रहा है।
Okay
सो लोग शॉर्ट्स को ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं और क्लाइंट्स भी हमें ज़्यादातर वही पूछ रहे हैं कि हमें शॉर्ट वीडियोस ही बनाने हैं। तो उनका एंगेजमेंट भी ज़्यादा है और कन्वर्जन भी ज़्यादा आ रहा है। लाइक मतलब अभी वो क्या कर रहे हैं, शॉर्ट्स बनाते हैं, उसको as a ad Instagram Facebook पे रन कर रहे हैं।
conversion in the sense okay
पहले कैसा होता था, एक पोस्ट को एज अ एड रन करते थे। तो अब क्या है, वीडियो में जैसे मैंने पॉडकास्ट के स्टार्ट में भी बताया कि एड अगर आप वीडियो फॉर्मेट में लगा रहे हो ना तो उनको पूरा घर दिख रहा है, समझ में आ रहा है, पर्सन दिख रहा है सामने, तो वो कॉन्टैक्ट ईजिली कर लेते हैं।
okay
सो शॉर्ट फॉर्म में ज़्यादातर अभी इंक्वायरी जनरेशन है एंड uh, उसको रीच भी काफ़ी ज़्यादा प्रमोट करता है। ऑर्गेनिकली भी अगर आप जाओगे ना, रेगुलरली आप पोस्ट कर रहे हो तो रीच भी आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा।
ठीक है तो शॉर्ट फॉर्म का तो पता चला पर दूसरे जो फॉर्म्स है जो लॉन्ग फॉर्म है तो लॉन्ग फॉर्म के बारे में एक्चुअली वीडियो कैसा रहना चाहिए? या फिर चैनल पार्टनर्स के कुछ मिसकंसेप्शन है क्या इसके बारे में कि लॉन्ग फॉर्म का वीडियो इसके बारे में थोड़ा सा आप बताओ लॉन्ग फॉर्म के वीडियो का।
हाँ, आपने सही क्वेश्चन पूछा। अभी लॉन्ग फॉर्म में कैसा, जैसे मैंने बताया कि शॉर्ट फॉर्म ज़्यादा चल रहा है तो लोगों के मन में ये भी सवाल है तो ठीक है अपन शॉर्ट्स ही करते हैं, लेकिन वैसा नहीं है। लॉन्ग फॉर्म आपको क्यों करना चाहिए, क्योंकि YouTube पे लोग स्पेसिफिकली सर्च करके जाते हैं कि उनको क्या देखना है। Instagram पे आप रैंडमली स्क्रॉल कर रहे हो, आपको ये याद नहीं होगा कि आपने लास्ट रील कौन सा देखा। आपको बस अगर आपने कोई YouTube पे वीडियो देखा होगा तो वो आपको याद भी रहेगा कि हाँ मैंने ये देखा था, और उस पर हिस्ट्रीज भी दिखते हैं, मतलब क्या क्या पीछे देखा है अगर भूल भी गए हो तो। Instagram पे वैसा नहीं है।
हाँ और आजकल शॉर्ट वीडियोस में भी लिखा रहता कि for large video log on to ये यानी ऐसा नॉर्मली वो ये भी बताते कि ये शॉर्ट में है अगर बड़ा वीडियो देखना है आपको तो YouTube पे इसका पूरा अवेलेबल है।
राइट राइट राइट। तो लॉन्ग फॉर्म के एक बेसिक एडवांटेज क्या है कि कस्टमर सर्च करके वो चीज़ें देख रहा है, मतलब वो इंटरेस्टेड है तभी वो देख रहा है। शॉर्ट फॉर्म रैंडमली आपको व्यूज़ ज़्यादा आ रहे हैं, क्योंकि अगर आपने कोई फन कंटेंट बनाया तो उसको शेयर भी ज़्यादा आएंगे, सो उसका रीच ज़्यादा है, व्यूज़ ज़्यादा है। तो अगर आप एक ऐसा चैनल खोल रहे हो जहाँ पर शॉर्ट और लॉन्ग फॉर्म दोनों डाल रहे हो, तो वो चैनल के सब्सक्राइबर गेन करने में आपको शॉर्ट फॉर्म कंटेंट हेल्प करेगा, लेकिन जो लॉन्ग फॉर्म है वो आपका ब्रांड बिल्डिंग में हेल्प करेगा, क्योंकि अ, लोग आपको सर्च करके देख रहे हैं।
ओके
सो ये एक लॉन्ग फॉर्म का एडवांटेज है। इसमें लोगों के मिसकंसेप्शन ऐसे है कि अगर अपन लॉन्ग वीडियोस बना रहे हैं तो अपने को बहुत लॉन्ग बनाने, मतलब thirty minutes, forty five minutes, twenty minutes, fifteen, तो वैसा नहीं है। टाइम मैटर नहीं करता कि आप कितने मिनट का बना रहे हो। अगर आप एक आधे घंटे का भी वीडियो बना रहे हो और उसको सिर्फ लोग देख रहे हैं दो मिनट, पाँच मिनट, तो इसका मतलब वो जो बाकी का टाइम है वो उतना टाइम एनर्जी आपने वेस्ट किया खुद का। थर्टी मिनट्स का वीडियो बनाने के लिए चार घंटा गया, दो घंटा एडिट में गया, फिर से उसमें चेंजेस वगैरह, तो इतना टाइम गया और उसको सिर्फ दो तीन मिनट ही अगर व्यू ड्यूरेशन आ रहा है, सो ये काफ़ी डिसएडवांटेज है। तो कस्टमर को हम भी सजेस्ट करते हैं कि अगर आपका वीडियो है तो ज़्यादा से ज़्यादा मैक्स टेन मिनट्स तक जाना चाहिए, टेन टू ट्वेल्व मिनट्स के बीच में, क्योंकि लोग इतना देखते भी नहीं है। अगर आप स्टार्ट में ही थोड़ा सा अगर वीडियो एंगेजिंग नहीं रहा तो उसके व्यूज़ ड्रॉप होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो अगर आप फाइव टू सिक्स मिनट्स या टेन मिनट्स का भी एक प्रॉपर्टी टूर वीडियो बनाते हो, so that is good. So ये एक चीज़ है लॉन्ग फॉर्म में।
तो Vinayak, फ्यूचर क्या रहने वाला है ये वीडियोस का या ये जो कंटेंट क्रिएट हो रहा है, तो इसका फ्यूचर क्या है? As a channel partner realtors ने इसको कैसा देखना चाहिए, इसमें आगे क्या-क्या हो सकता है?
सो realtors के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है अगर आप आज से ही कंटेंट शुरू करते हो, क्योंकि आगे चल के वीडियो फॉर्मेट जो है, शॉर्ट हो या फिर लॉन्ग फॉर्म हो, यही चीज़ें ज़्यादा चलने वाली है, क्योंकि कस्टमर को प्राइवेसी चाहिए और उनको घर बैठे ही सब अभी देखने मिल रहा है, भले वो इंडिया में हो या फिर बाहर हो, तो उनको ये इस चीज़ का बेनिफिट है। अभी पोर्टल्स पे जैसे कोई स्पेसिफिक ही अगर उसको सर्च करना है या फिर कंपेयर करना है तब वो जाते हैं, और उधर भी वो थोड़ा सा डरते ही है कि यार अपना नंबर शेयर हो जाएगा या फिर ये सब चीज़ें हैं, तो वो चीज़ें तो धीरे धीरे कम हो रही है। और इस चीज़ों को मतलब कंटेंट क्रिएशन को काफ़ी बूम आने वाला है और आया भी है, क्योंकि बहुत सारे चैनल पार्टनर्स अभी वीडियो फॉर्मेट में ऐड स्टार्ट कर रहे हैं।
तो अगर पोर्टल्स को फिर अगर प्रॉब्लम आने वाला है तो फिर पोर्टल्स ने भी वीडियो चालू करना चाहिए।
हाँ, पोर्टल्स ने मैंने तो सुना है कि वीडियो स्टार्ट कर भी दिए हैं 99 एकर्स ने।
ओके
उन अभी उनके जो पेज पे है एक लिस्टिंग पे भी वीडियोस दिख रहे हैं, तो अगर आप अच्छे वीडियोस बनाओगे, आपकी प्रॉपर्टी उधर दिखा रही है, तो कस्टमर को भी वहाँ पर भी वीडियो दिख रहा है, तो फिर वो और अच्छे से आपको समझेगा।
ओके ओके तो फिर आपके जो क्लाइंट्स हैं आज, तो वो जो वीडियो शूट कराते हैं तो वो फेसबुक पे भी ऐड करते हैं, उसको गूगल पे भी ऐड करते हैं, वो 99 पे भी डाल सकते हैं, तो सब जगह पे वो टोटल वीडियो को वो 360 डिग्री पूरा यूज़ करते हैं।
डाल सकते हाँ हाँ, आप मल्टीपल चैनल्स पे उसको ये कर सकते हो, क्योंकि शूट आपको एक ही बार करना है, एडिट एक ही बार करना है, उसके बाद पोस्टिंग आपको हर इस पे कर सकते हो।
और इसकी ड्यूरेशन कितनी टाइम तक रह सकती है, यानी ये अभी आ, कितने दिन तक, यानी ये तो पता है कि लॉन्ग ड्यूरेशन है, पर एक अभी तक के आ, जितने तुम्हारे क्लाइंट्स है उसमें किसने रिपोर्ट किया है क्या कि दो साल में, अभी दो साल के बाद में भी मुझे लीड आई है वो वीडियो पे, तो होता है ऐसा?
हाँ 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 हाँ, ऐसा होता है। काफ़ी सारे क्लाइंट्स हैं जिनके पुराने वीडियोस पे भी अभी भी व्यूज़ आ रहे हैं, और काफ़ी ऐसे भी हैं जिन्होंने स्टार्ट किया है एक दो महीने तक नहीं आए, बट उसके बाद काफ़ी ज़्यादा ग्रो हुआ। और कुछ कुछ ऐसे जिनको फर्स्ट वीडियो से मतलब
तो ये सब चीज़ों के लिए प्रॉपरली जो काम आता है वो क्या काम आता है? हैशटैग्स वगैरह ये सब चीज़ें काम आती है क्योंकि वो वीडियो को YouTube पे सर्च में सामने आ गया वो, तो किस चीज़ की वजह से सामने आता है? यानी अगर मैं किसी गूगल पे भी आजकल बहुत सारे जो सर्च करने के बाद में वीडियो फॉर्म में ही सामने सामने आ रहे हैं, तो ये आप उसको ये कैसे करवाते हैं, स्ट्रीमलाइन कैसे करवाते हैं?
ओके सो कई सारे फैक्टर होके ये सब चीज़ें होती है। जैसे अगर आपका टाइटल थंबनेल है, अगर आप प्रोजेक्ट के नाम से वीडियो पोस्ट कर रहे हो तो गूगल पे भी आप सर्च करोगे, आपको अगर उसके ब्रोशर्स वगैरह देखना है तो इमेजेस सेक्शन में जब आप जाते हो ना तो वहाँ पर भी आपको आपका वीडियो दिखेगा, मतलब वीडियो का फ़ोटो दिखेगा। उस पर क्लिक किया तो आप डायरेक्टली उस वीडियो पे जा रहे हो, वो एक चीज़ है।
हम्म हम्म। ओके।
उसके बाद अगर आप नॉर्मली गूगल पे भी सर्च कर रहे हो ना तो एक सेक्शन ऐसा आता है, पहले तो स्पॉन्सर्ड एड्स आ जाते हैं, उसके बाद प्रोडक्ट्स के आते हैं और नीचे वीडियोस भी है, क्योंकि YouTube गूगल का ही एक सेकेंड सर्च इंजन है। सो आपका जो पोस्टिंग है वो किस तरीके से हुआ है, क्या टाइटल्स है, क्या टैग्स है, वो सारी चीज़ें मैटर करती है। अगर आप प्रोडक्ट के नाम से कर रहे हो वीडियोस तो उसमें लॉन्ग टर्म में आपको काफ़ी फ़ायदा है। और अगर आप कोई कोई चैनल पार्टनर ऐसे हैं जो नाम से नहीं करते हैं, कस्टमर कभी कभी कंफ्यूज हो जाता है कि ये वीडियो कौन सा है, मतलब कॉल पे भी वो बोलते हैं मैंने आपका वीडियो देखा लेकिन पता ही नहीं कौन सा वीडियो है। सो कुछ कुछ चैनल पार्टनर्स विदाउट नेम भी करते हैं, उनका रिकमेंडेशन में आता है, मतलब अगर आप एक वीडियो प्ले कर रहे हो तो राइट साइड पे काफ़ी सारे वीडियोस दिखते हैं उससे रिलेटेड, तो वहाँ पर भी आप कभी-कभी दिखना स्टार्ट होते हो। तो ये सब चीज़ों के लिए सबसे पहले तो आपको रेगुलरली पोस्ट करना पड़ेगा। अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि हाँ मैं सिर्फ टेन या ट्वेंटी वीडियोस बना लेता हूँ, मेरे को लाइफ टाइम लीड आएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको लाइफ टाइम वो करते भी रहना पड़ेगा, क्योंकि एक बार आपका ऑडियंस बिल्ड हो गया तो फिर वो आपसे एक्सपेक्ट करेगी कि आपका नेक्स्ट वीडियो कब आएगा, या फिर इसमें क्या नेक्स्ट अच्छा बेटर आ रहा है, या फिर आप कितना अच्छा कर रहे हो। क्योंकि आ, कुछ कुछ चैनल्स ऐसे हैं जिन्होंने 2016, 17, 18 में भी स्टार्ट किया है। आज जो भी रेगुलर कर रहा है वो मिलियंस में है, उनके सब्सक्राइबर ज़्यादा है, और उनका आज उठा के आप फर्स्ट वीडियो देखोगे और रिसेंट वीडियो देखोगे ना, उसमें काफ़ी डिफरेंस दिखेगा पर्सन में भी, क्योंकि स्टार्ट में जब उन्होंने किया था उनके पास कुछ इक्विपमेंट्स नहीं रहेगा, प्रेजेंटेशन में थोड़ा सा दिक्कत आएगा, या फिर माइक क्वालिटी अच्छा नहीं है। लेकिन आज कंटेंट, हाँ राइट, कंटेंट क्रिएशन करते करते आज वो इस लेवल पे है कि हर चीज़ के लिए उनका अलग अलग टीम है, पोस्टिंग वाला अलग है, एडिटिंग वाला अलग है, शूट वाला अलग है।
प्रोफेशनल्स के साथ काम कर रहे हैं आज वो।
तो उतना उन्होंने ग्रो किया है। सो, अगर आज हम वही कस्टमर को बोलते हैं, मतलब कोई भी क्लाइंट जिनको YouTube करना है, अगर आप आज खुद से स्टार्ट करते हो तो पहले तो आपको एडिटिंग सीखना पड़ेगा, उसके बाद शूट कैसे करना है, बी रोल कैसे लेना है, फिर ग्राफिक्स क्या क्या ऐड करने हैं, टेक्स्ट कैसा जाएगा, थंबनेल कैसा है, टाइटल क्या है, ये सारी चीज़ें पहले सीखनी पड़ेगी।
लाइट्स भी लाइट्स भी समझना चाहिए।
हाँ, ये सारी चीज़ें पहले आपको सीखनी पड़ेगी, उसके बाद पोस्ट करना है। तो फर्स्ट वीडियो ऑब्वियसली इतना बेटर नहीं होगा, लेकिन आ, हमारे अभी कुछ रिसेंट में ऐसे क्लाइंट है जिनका स्टार्टिंग से ही हमने किया है, तो उनको हमने यही समझाया कि डे वन से आपको ये सारी चीज़ें मिल रही है, आपको सिर्फ आप जो अच्छे से करते हो आपको वही करना है। सो, उनको दो महीने में उनके चैनल पे I guess fifty के व्यूज़ आ गए। सब्सक्राइबर कम है लेकिन व्यूज़ ज़्यादा है। सो, ये भी मिसकंसेप्शन है कि सब्सक्राइबर अगर नहीं है अपने पास तो व्यूज़ आएंगे क्या नहीं, या फिर लोग कॉल करेंगे क्या नहीं, ये भी एक चीज़ है।
एक्चुअली लोगों को ये मिसकंसेप्शन है कि एक्चुअली सब्सक्राइबर, एक्चुअली ये प्रोडक्ट ऐसा नहीं कि जिसमें आपको बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर की जरूरत है, इसमें व्यू की जरूरत रहती है। अगर प्रोडक्ट किसी ने देख लिया, क्योंकि मैंने भी एक्सपीरियंस लिया है, जितना व्यू बढ़ते हैं कस्टमर्स देखता है, कस्टमर को पसंद आया, कस्टमर के लिए नंबर लिखा होता है वहाँ पे, वो सीधा उठाता है, फोन करता है, सामने से इंक्वायरी आती है। ठीक है,
क्योंकि लोग वही सोचते कि अरे अगर अपने सब्सक्राइबर ही नहीं है तो अपना वीडियो रैंक कैसे करेगा, ऊपर कैसे आएगा या फिर सजेशन में कैसे आएगा। तो ये चीज़ लोगों में डर है कि अगर मैं आज स्टार्ट करता हूँ तो मुझे जनरेशन होगा क्या नहीं, लीड आएगी क्या नहीं, ये काफ़ी डर रहता है। बट ऐसा नहीं है, आपको रेगुलरली डालते रहना है। और एक ऐसी भी चीज़ है जो लोग गलती करते हैं, अपना वीडियो अगर आज स्टार्ट किया वो पहले शेयर करना स्टार्ट करेंगे, अपने फ्रेंड्स फैमिलीज रियल्टर्स को बताएंगे कि हमने स्टार्ट किया, लेकिन वो आपका बायर नहीं है। तो वो आपका स्टार्टिंग का वीडियो तो देख लेगा, एक दो देख लेगा, बट उसको पता है कि हाँ अरे अपना ही दोस्त है, पोस्ट करता है, लेकिन मेरे को नहीं देखना क्योंकि मैं नहीं खरीदा। तो हमने एक एक्सपेरिमेंट किया छोटा सा एक चैनल पे, अभी भी कर रहे हैं, उनका चैनल का लिंक हमने किसी को शेयर नहीं किया, उनके फैमिली तक को बताया नहीं कि उन्होंने real estate का चैनल खोला है, मतलब कौन सा चैनल है वो नहीं, वीडियोस दिखाए, मतलब ड्राइव पे जो हम उनको भेजते हैं वो देखते हैं, लेकिन उन्होंने शेयर नहीं किया। शेयर ना करने से सेवेंटी के उनको व्यूज़ आए तीन महीने में, और सब्सक्राइबर्स भी थ्री हंड्रेड प्लस ग्रो हुए। सो ये जो थ्री हंड्रेड सब्सक्राइबर है ये एक्चुअल व्यूअर है उनका। अगर आप शेयर करके one thousand, two thousand, five thousand बढ़ा लोगे तो आपको व्यूज़ उतना नहीं आएगा, क्योंकि वो सब्सक्राइबर को पता है कि जस्ट हमने सब्सक्राइब करके रखा है, क्योंकि हाँ इधर देखा था, इसने बोला, कभी किसी को मिल लिए, सब्सक्राइब कर दे। वो आपका व्यूअर नहीं है या बायर नहीं है। तो आपका जो एक्चुअल ऑडियंस है ना वो YouTube ही आपको ढूंढ के देगा, लेकिन आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा।
और कांस्टेंट करना पड़ेगा।
और कॉन्स्टेंटली आपको ये चीज़ करना पड़ेगा, तब जाके आपका राइट ऑडियंस के सामने आपका व्यूज़ आना स्टार्ट होगा।
मुझे एक जानना है Vinayak कि जो अ, कुछ चैनल पार्टनर्स है, नए चैनल पार्टनर्स है, पुराने चैनल पार्टनर्स है, या या फिर जो ये इसमें आना चाहते हैं उनको अभी हेल्प की ज़रूरत है, ठीक है, क्योंकि ये तो सबको पता है कि अभी सिचुएशन ऐसी है कि वीडियो फॉर्मेट होने वाला है, तुम भी वही बता रहे हो, स्टैटिक्स भी वही बता रहे, मार्केट का सिनेरियो भी वही बता रहा है कि आगे आने वाले दिन जो है वो ऐसे ही रहने वाले हैं। तो इसमें अभी लोगों को हेल्प की ज़रूरत है, ठीक है, तो वो केस में तुम उनकी कैसी हेल्प कर सकते हो, वो आप तुम तक कैसे पहुंचे, तुम तक कैसे रीच करे, इसके बारे में भी इस इसमें बताओ, क्योंकि क्या है कि अगर किसी को Vinayak तक पहुंचना है तो कैसे पहुंच पाएगा?
काफ़ी सिंपल है, हमारा खुद का चैनल है। सो डिस्क्रिप्शन में भी मैं मेरा नंबर ड्रॉप कर दूंगा या फिर हमारा पेज, वहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं। दूसरा, हम अभी कुछ थोड़ा सा प्लान कर रहे हैं सेमिनार्स लेने का, जहाँ पर हम रियल्टर्स को समझाएंगे, दिखाएंगे कि एक्चुअल में वीडियो शूट कैसा होता है, क्या क्या इक्विपमेंट्स लगते हैं। सो इस चीज़ का भी हमने थोड़ा सा प्लान किया है। सो फर्दर गोइंग में वो चीज़ अपडेट होने वाली है। और हमारा खुद के चैनल पे भी हम आ, इस रिलेटेड कंटेंट स्टार्ट करने वाले हैं, क्योंकि अब तक हमने जो भी किया, मतलब हम क्लाइंट्स के लिए ही वीडियोस वगैरह बनाते थे, लेकिन काफ़ी टाइम, मतलब अभी रिसेंटली जब दुबई जाके आया तब मेरे को सोचने का काफ़ी टाइम मिला, क्योंकि हम रेगुलरली सिर्फ शूट करते थे, एडिट करते थे, तो ज़्यादा टाइम हमको खुद का पर्सनल ब्रांड बनाते नहीं आया। सो अब इस चीज़ पे हम थोड़ा फोकस करने वाले हैं कि आ, हमारे चैनल से रियल्टर्स को क्या फ़ायदा होगा, तो वो चीज़ भी हम अभी स्टार्ट करने वाले हैं।
सही है। और एक अभी ये, इस पर से ही पता चला, पुणे के real estate के और दुबई के real estate में क्या डिफरेंस है? यानी पुणे के जो रियल्टर्स काम कर रहे हैं, दुबई के जो रियल्टर्स काम कर रहे हैं, यहाँ पे जैसा तुमने शूट किया वैसा ही वहाँ पे शूट कर सकते हैं, या फिर वहाँ पे और यहाँ पे क्या डिफरेंस तुमको पता चला?
बहुत डिफरेंस है। मतलब मैं जब वहाँ जा रहा था तो एक्सपेक्टेशन थी कि बहुत बड़े बड़े विलाज मिलेंगे या फिर सैम्पल्स मिलेंगे, बहुत अच्छा शूट करेंगे, लेकिन उधर जाके पता चला कि शॉर्ट फॉर्म कंटेंट उधर ज़्यादा चलता है। उधर एक टिकटॉक बैन नहीं है, टिकटॉक चलता है, तो लोग उधर टिकटॉक करते हैं, Instagram और YouTube शॉर्ट्स। लॉन्ग फॉर्म उधर उधर के ही नेटिव लोग काफ़ी काफ़ी कम करते हैं, बाहर के लोग आके ही थोड़ा सा बनाते हैं, क्योंकि वहाँ पर का जो मार्केट है वहाँ पे काफ़ी फास्ट है। मतलब आज कस्टमर गया, देखा, उसको पसंद आया ना, वो ले लेगा, वो सोचेगा नहीं या फिर किसको पूछेगा नहीं। यहाँ पर थोड़ा सा स्लो है, लोग देखते हैं, समझते हैं क्या है कैसा है, फिर भी ट्रस्ट नहीं होता। बट वहाँ पर एक चीज़ देखा कि कस्टमर आ रहा है तो ख़रीद के ही जा रहा है। एंड मंडे टू सैटरडे वहाँ पर मार्केट ऑन है, संडे को लोग बाहर रहते हैं, मतलब संडे को एंजॉय करते हैं। तो सैटरडे संडे हमको वहाँ पर शूट करने ज़्यादा अच्छे से मिला।
ओके,
वीक डेज में यहाँ पे उल्टा है, यहाँ पे अपने को मंडे से फ्राइडे तक सेल्स ऑफिस खाली मिलेंगे, लेकिन सैटरडे संडे विजिट्स वगैरह रहती है, वहाँ पे उल्टा है।
जो कि यहाँ पे पॉसिबल नहीं है सैटरडे का। ओके, तो और एक चीज़ मेरे को एक्चुअली क्यूरियोसिटी की इससे, अभी बहुत अच्छे अच्छे मोबाइल्स है, आईफोन है वगैरह वगैरह, तो लोगों ने आईफोन पे शूट करने में और जो प्रोफेशनल लोग बड़े बड़े कैमरा गैजेट्स विजेट्स लेके शूट करते हैं, डिफरेंस क्या है?
मेजर डिफरेंस क्वालिटी का ही है। आईफोन से भी अच्छा क्वालिटी आएगा, इससे भी अच्छा आएगा, लेकिन इसके लिए आपको एक्स्ट्रा एफर्ट्स लेने पड़ेंगे, क्योंकि आपको आईफोन में अगर अच्छा वीडियो बनाना है, सबसे पहले लाइटिंग अच्छा होना चाहिए। अगर आप एक फ्लैट शूट कर रहे हो, आपने वाइड एंगल कैमरा जैसे ही स्विच किया ना, तो ग्रेन्स आना स्टार्ट हो जाएगा अगर लाइट थोड़ा सा कम है। उसमें प्रॉब्लम क्या आता है, जब आप उसको कलर ग्रेड करते हो या फिर अपने एडिटिंग सॉफ्टवेयर में डालते हो, तो उसको जब एक्सपोर्ट करोगे ना तो उतना क्वालिटी वैसा नहीं देगा। लेकिन कैमरा में अपन आईएसओ वगैरह शटर स्पीड थोड़ा सा कंट्रोल कर सकते हैं, कैमरा में वो क्वालिटी अच्छे से आएगा, लेकिन इसमें आईफोन के इसमें फटेगा। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि आईफोन का फुटेज गंदा आएगा। आप डे लाइट में उसको शूट करो, इंट्रोडक्शन वगैरह जो बाहर का शूट है ना, बहुत अच्छा क्वालिटी आएगा, क्योंकि डायनामिक रेंज काफ़ी अच्छा देगा। अगर आप एप्पल लॉग में शूट करते हो, उसको शूट करने के बाद उसको एडिट भी वैसा करना पड़ता है। प्रीमियर प्रो में जाके उसके कलर फॉर्मेट्स आपको चेंज करने पड़ेंगे, उसको ग्रेड करना पड़ेगा। सो ये एक्स्ट्रा एफर्ट्स आपको लेने पड़ेंगे इस चीज़ में, जो कि कैमरा में भी आपको लेने पड़ेंगे। सो अगर आप रेडी हो ये सब चीज़ें करने के लिए, तब आप उसे यूज़ करो। लेकिन फ्लैट के अंदर एक प्रॉब्लम वही है कि लो लाइट में आपको ग्रेन्स उसमें फेस करना पड़ेगा। अगर आप नॉर्मल एंगल 24 mm पे शूट करते हो, नॉट वाइड एंगल लेंस, तब फ्लैट बड़ा नहीं दिखेगा, फ्लैट में क्या है वो नहीं दिखेगा। सो आप क्वालिटी लूज़ करोगे या फिर आप आपका जो प्रेजेंटेशन है, जो आपको दिखाना है, वो लूज़ करना पड़ेगा। सो आपके पास ये चॉइस है। अगर आप कैमरा से शूट करते हो, आपके पास लेंसेज के ऑप्शंस है। आईफोन में एक ही लेंस रहेगा, वो आप चेंज नहीं कर सकते हो। इसमें लेंसेज अलग अलग लगा सकते हो। लो लाइट है तो आप ज़्यादा फुल फ्रेम के साथ जा सकते हो, उसमें वाइड एंगल लगा सकते हो, लाइटिंग और बेटर कर सकते हो। सो ये सारी चीज़ें हैं। प्लस उसके बाद एडिटिंग में भी बहुत सारी चीज़ें हैं, फॉर्मेट्स है, वो सब चीज़ें भी सीखना पड़ता है। अगर लेट्स से आप कोई एक लॉन्ग फॉर्म वीडियो शूट करते हो, सो अगर आप फोर के में अगर उसको शूट करोगे तो आप उसे मल्टीपर्पज़ भी कर सकते हो। मतलब अगर उससे ही आपको शॉर्ट्स भी बनाने हैं तो भी बना सकते हो। इस चीज़ में कैमराज के काफ़ी बेनिफिशियल है, लेकिन आपको वो सीखना भी पड़ता है उतना।
तो इसमें लिमिटेशन वो वर्टिकल हॉरिजॉन्टल के भी कुछ लिमिटेशंस रहते हैं, एंगल्स के, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल, क्या उससे कुछ फ़र्क नहीं आता?
नहीं नहीं, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा वैसा।
ओके, तो फाइनली Vinayak मुझे ये जानना है कि कौन सी कौन सी सर्विसेज है जो real estate में तुम्हारी ऑर्गेनाइजेशन प्रोवाइड करती है?
ओके, सो कोई नया रियल्टर भी अगर ऑनबोर्ड होता है, उसको कंटेंट क्रिएशन के बारे में अगर कुछ भी नहीं पता, मतलब पता ही नहीं है वीडियो कैसे बनता है या क्या है। तो फर्स्ट पहले हमारा अगर कोई शूट है कहीं तो हम उनको पहले उधर बुलाते, दिखाते कि कैसा होता है, क्या होता है। क्योंकि अगर आपको सीधा सामने कैमरे के सामने खड़ा कर दिया ना, तब उनको बोलने ही नहीं आएगा, भले ही उनका प्रेजेंटेशन या फिर प्रोजेक्ट अच्छे से पता है फिर भी। तो हम उनको पहले एक बार दिखाते हैं कि शूट कैसा होता है, क्या प्रोसेस है। उसके बाद अगर उनको लगता है कि हाँ मैं कर सकता हूँ, तो एक वीडियो हम उनका ट्राई करते हैं। अगर उनको लगता है कि नहीं मेरे को एंकर्स चाहिए, तो हम उनको एंकर हायर करके देते हैं, या फिर उनको ही कहते हैं कि अगर आपको कोई अच्छा लगता है तो आप उन्हें हायर करो। सो ये एक चीज़ हो गया। उसके बाद वीडियो शूट, वीडियो एडिट, फिर अगर कोई कोई रियल्टर्स लैंड में भी डील करते हैं तो उनका ड्रोन शूट, पूरा लैंड दिखाना, मार्किंग वगैरह, प्लस डेवलपर्स के भी कुछ शूट्स हमने किए हैं, वॉक थ्रू वीडियो के सैम्पल के, प्लस उनके ड्रोन शूट्स वगैरह, ये सब।
वॉक थ्रूज वगैरह।
प्लस अभी हम
आपके तो टेस्टमोनीज वगैरह के कस्टमर्स के वो भी देखे हैं मैंने कुछ।
हाँ उनके भी किए हैं। प्लस हम पॉडकास्ट अभी पूरा शूट करते हैं तो उसके जो भी इक्विपमेंट्स है, माइक, लाइट्स वगैरह, वो सारे हमारे पास है। उसके बाद 360 वीडियोस भी हम शूट करते हैं। 360 वीडियोस अभी एक थोड़ा सा नया है, मतलब एक्चुअली है काफ़ी टाइम से, लेकिन इंडिया में कोई करता नहीं है।
360 यानी एग्जैक्ट हाँ।
उसमें कैसा होता है, अगर आप फ़ोन आपके हाथ में है और अगर आपने वीडियो प्ले किया एंड आप मूव करते हो कैमरे के साथ, मतलब फ़ोन को, तो आप एक्चुअल में घर में वो मूव कर रहे हो, तो वो रियल टाइम में आपको दिखेगा। अगर आप वीआर वगैरह के साथ देखोगे ना, तो पूरा घर का एक आइडिया आप उसमें देख सकते हो 360 वीडियोज़ में, तो वो भी हम करते हैं।
ओके तो वो भी आप करते हो। सही है।
Yes, and end to end service उनको पूरा देते हैं, मतलब स्टार्ट से लेके अपलोड तक जो भी उसके बीच में आता है सारे।
तो कोई भी रियल्टर हो, चैनल पार्टनर हो, डेवलपर हो, तो कोई भी अगर उनके पास कुछ इक्विपमेंट नहीं है या कुछ नॉलेज भी नहीं है, तभी वो अगर तुम्हारे पास आ जाए तो तुम उनका पूरा जो भी पोर्टफोलियो है या जो भी उनका काम है तो पूरा वो ए टू जेड तुम्हारी ऑर्गेनाइजेशन उसको पूरा करके दे दे।
यस यस संभालती है। Yes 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 या
Okay, great great. तो आज अब ये पॉडकास्ट के फाइनल स्टेज पे आए हम, तो एक फाइनल मैसेज हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं उनके लिए, जो चैनल पार्टनर्स है, डेवलपर्स है, जो ये वीडियो देखते हैं और जिनको अगर आपके साथ जर्नी स्टार्ट करनी है या क्यों करनी चाहिए, जो उनकी क्यूरियस थी वो तो बहुत सारे अपन आपने कवर किए, तो फाइनल कुछ मैसेज है आपका उनके लिए?
ओके, सो पहला तो है कि प्रोफेशनली ही आप कंटेंट बनाओ। मैं ऐसा नहीं कह रहा कि मुझसे ही बनाओ, लेकिन जिससे भी कर रहे हो अच्छे से बनाओ, क्योंकि आपका वो वीडियो हमेशा उधर रहने वाला है। सो आपको रिग्रेट नहीं होना चाहिए कि अरे उसमें उस टाइम पे थोड़ा सा और एफर्ट डाला होता तो आज वो और बेटर होता, या फिर ऐसा हुआ रहता। सो जो भी कर रहे हो बेटर करो, क्योंकि आपका कस्टमर को भी वो जस्टिफाई होना चाहिए। और सेकंड, जैसे मैं पहले से ही बाहर का कंटेंट देखता आया हूँ, तो एक चीज़ है जो मेरे को करना है कि इंडिया में जो भी कंटेंट क्रिएट कर रहे हैं real estate में, सो उनके लिए कुछ ना कुछ बेस्ट करना है। सो हम हमेशा वैसे ही सोचते रहते हैं, और जब भी क्लाइंट से मिलते हैं तो पहले हम उनको वही पूछते हैं कि आपका विजन क्या है, कि आपको क्यों स्टार्ट करना है। कोई बोलता है लीड जनरेशन है, कोई बोलता है यही चल रहा है मार्केट में, ब्रांड वगैरह है।
ब्रांड क्रिएशन है।
तो कोई कोई क्लाइंट्स का विजन हमारे साथ मैच होता है कि यार हमें क्वालिटी पे फोकस करना है या फिर कुछ तो डिफरेंट करना है या कुछ अलग करना है बट पता नहीं क्या अलग करना है। तो वो आइडियाज़ हम उनके साथ शेयर करते हैं और उनकी जर्नी में, ये कंटेंट क्रिएशन की जर्नी में एक साथ वो भी ग्रो हो, हम भी ग्रो हो और उनके चैनल को हमारा चैनल समझ के हम हैंडल करते हैं। तो दोनों के लिए एक विन विन सिचुएशन है। And if you are starting a YouTube journey so I will definitely suggest कि आप एक प्रोफेशनल के साथ ही जाओ ताकि आपका जो कंटेंट क्वालिटी है वो कंसिस्टेंट रहे थ्रू आउट द जर्नी.
बढ़िया है। मैं भी मेरे जितने व्यूअर्स हैं सबको अपील करूंगा कि अगर कुछ करना है, किसी को नई शुरुआत करनी है तो best A one cinematography.
हाँ हाँ जी, cinematic, yes
Thanks Vinayak, thanks for coming.
yes yes, thank you, thank you so much.